एक बार अंधेरे रूम में नोबिता जाता है। नोबिता जैसे ही अंधेरे रूम में जाता है, आंख खोल करके देखता है, बट उसे कुछ नहीं दिख रहा होता है। और नोबिता घबरा के कहता है कि I can not see anything in the dark room, even my eyes are open. But as soon as the light is switched on, जैसे ही लाइट को स्विच ऑन कर देता है डोरेमोन कहीं से आकर के, तो अचानक से नोबिता को सभी चीजें दिखने लगती है। अब मैं तुम्हें इसके पीछे का कारण बताता हूँ। जब लाइट डोरेमोन ने कहीं पीछे से चालू किया तो ऐसे लाइट का जो सोर्स है, मान लेते हैं खिड़की से लाइट आ रहा है, ठीक है, तो सोर्स से रेज ऑफ लाइट आए, ठीक है, और ये रेज ऑफ लाइट किसी भी ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट होकर के नोबिता की आंखों में गए। अब जब नोबिता के आंखों में गए तो नोबिता को सारी दुनिया दिखने लगी, है ना, कमाल का फिनोमिनन। चलो कोई बात नहीं, इसके बारे में बहुत डिटेल में बात करेंगे, लेकिन इसको शब्दों में कैसे रिप्रेजेंट करना है। Light from the source hits the object and gets reflected and the things are visible. आगे बढ़ते हैं। देखो लाइट क्या होता है, अब सवाल यह है कि लाइट जब होगा तभी दिखेगा, खुली आंखों के साथ बिना लाइट के हमें दिखता नहीं है। तो लाइट होता क्या है? तो light is a form of energy. Light एक प्रकार की एनर्जी है जो प्रोड्यूस करता है सेंसेशन ऑफ विजन। अच्छा, सेंसेशन ऑफ विजन मतलब क्या? देखने का एहसास होना, ठीक है। लाइट एक प्रकार का एनर्जी है जो आपको देखने का एहसास प्रोड्यूस करता है। आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट। लाइट की क्या क्या प्रॉपर्टीज है? तो लाइट की बेसिकली दो प्रॉपर्टीज है। पहला वाला प्रॉपर्टी है rectilinear propagation of light. देखो लीनियर मतलब होता है सीधा, रेक्टिलिनियर मतलब होता है सीधा सीधा। वेरी गुड। तो सीधा लाइट हमेशा सीधा ट्रैवल करता है। एक एक्सपेरिमेंट देखेंगे जिससे ये पता चल जाएगा। अच्छा, दूसरा जो है वो है reflection Of Light, जो हमारा आज का टॉपिक है। Hello students, my name is Shubham Jha, an educator by choice, a memory coach and a creative learner. And हम शुरू करने जा रहे हैं क्लास 9 के साइंस से reflection Of Light, जो कि आपका चैप्टर नंबर 11 है। और इसका आज हम देखेंगे Lecture 1, जिसमें हम बात करेंगे पेज नंबर 115 टू 117 पे आने वाली सारी चीजों के बारे में। एंड उसके बाद दो लेक्चर्स और आएंगे जिसमें चैप्टर को हम समाप्त कर देंगे, फिर स्टडी ऑफ साउंड एंड बाकी सारे चैप्टर्स को देखेंगे। बाय the way, इस चैनल पे ये सारे चैप्टर्स अपलोडेड है। पहले मैंने reflection Of Light पे डाला था, लेकिन मैं सोच रहा हूँ वापस डाल देता हूँ। तो आप ये सारे चैप्टर्स भी देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको एक यूनिक सा लिंक मिल जाएगा जहां से आप देख पाओगे। और हाँ, हमारा ये जो टेलीग्राम ग्रुप है T dot me class nine Shubham, इसके ऊपर मैं सारे नोट्स अपलोड कर देता हूं। तो इस Telegram Channel को भी डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ज्वाइन कर लेना। एंड इस Telegram Channel को जब आप ज्वाइन करोगे तो आपको ये वाला लिंक पिंड मिलेगा जिसपे मैंने सारे चैप्टर एक जगह पे अपलोड कर दिया है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, इस लिंक पे विजिट करके भी मिल जाएगा। ये लिंक आपको कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और चैप्टर को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो प्रॉपर्टी हम पढ़ रहे थे वो था प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट में रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन ऑफ लाइट। अब ये वाला इमेज देख करके आपको समझ में आ ही गया होगा कि लाइट जब किसी सोर्स से आता है तो एकदम सीधे ट्रैवल करता है। अच्छा, मैं चेक कर लेता हूँ कि हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो लाइट जब एक सोर्स से आता है तो एकदम सीधा ट्रैवल करता है, राइट। लाइट एक सोर्स से आएगा, एकदम सीधा ट्रैवल करेगा, उसी को हम क्या कहते हैं, रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन ऑफ लाइट। ये इमेज में भी देख करके आपको समझ में आ गया होगा कि लाइट किस तरीके से सीधे ट्रैवल करता है। इसको शब्दों में कैसे लिखेंगे? Light is travelling in a straight line, this is called as rectilinear propagation of light. अपने नोट्स में लिख लेना इस बात को।
अब अगले प्रॉपर्टी की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले हमें एक एक्सपेरिमेंट देखना है जिससे हम वेरीफाई कर लेंगे rectilinear propagation of light. Aim क्या है हमारा? To verify that light travel in a straight line. हमें इस बात को वेरीफाई करना है कि लाइट सच में स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है या शुभम भैया बस बता रहे हैं। तो ध्यान से सुनना, हमारे पास तीन कार्डबोर्ड है। अपरेटस क्या क्या चाहिए हमें? तीन कार्डबोर्ड पीसेस चाहिए सेम साइज का, एक स्टैंड चाहिए और एक कैंडल चाहिए। तो एक कैंडल ले लेते हैं साथ ही साथ, कार्डबोर्ड ले लिया, कैंडल ले लिया। बाय द वे तुम बोलोगे कैंडल जल क्यों नहीं रहा है, तो थोड़ी देर बाद जलाते हैं इसको। अब आगे बढ़ते हैं, ये सारे हमारा जरूरत का सामान है और मान लेते हैं कि स्टैंड भी ले लिया, मैं बोला स्टैंड क्या बनाऊं, ले लिया मान लेते हैं, ठीक है। प्रोसीजर ध्यान से सुनना। पहला स्टेप क्या है, make holes in the three cardboards at the centre. तीनों कार्डबोर्ड पे एक ही पॉइंट में सेंटर के पास होल कर दो। कर दिया होल हमने, क्या आप देख पा रहे हो, हमने होल कर दिया इस कार्डबोर्ड में। अच्छा ये तीसरे वाले कार्डबोर्ड में भी होल है, ठीक है, थोड़ा इग्नोर करना। अच्छा इसके बाद हम क्या करेंगे, उसका दूसरा जो हमारा स्टेप है वो है light the candle and fix it on a stand. तो मान लेते हैं स्टैंड हमारे पास, हम तो गरीब लोग, हम कैंडल को ऐसा थोड़ा टेढ़ा करते हैं और फिर दो ड्रॉप कैंडल का डालते हैं और उसके बाद हम कैंडल को चिपका देते हैं। यही हमारे कैंडल का स्टैंड है, लेकिन माचिस से जला दिया। चलो एग्जाम्पल के लिए तो हमने कैंडल को जला दिया। सभी लोग चैट में कैंडल लिखेंगे, ठीक है, मुझे बड़ा अच्छा लगेगा। अब देखो यहां से क्या होगा, कैंडल की रोशनी निकलेगी। तो अब हम क्या कर रहे हैं, move one cardboard piece from its position slightly, uh, position slightly and again observe the position of the side. तो अभी हमने थोड़ा सा इसको घसका के देखा तो एक्चुअली क्या होगा अभी हम देखते हैं, ऑब्जर्वेशन बताता हूं मैं आपको। जब तीनों कार्डबोर्ड एक लाइन में थे, ऐसे ऐसे ऐसे, तीनों कार्डबोर्ड एक लाइन में थे जैसा कि तुम्हें दिख रहा है, तो ये जो पीछे छोटू सा आंख है ना, ये जो पीछे छोटू सा आंख है, इस आंख को लाइट दिखेगा, कैंडल का लाइट दिखेगा। लेकिन जैसे ही जनाब हम एक कार्डबोर्ड को, ठीक है, यहाँ पे देखो शब्दों में लिखा है, when we observe the candle while the cardboard pieces are in straight line we see the flame of candle। जब स्ट्रेट लाइन में तो हमें दिखता है, लेकिन जैसे ही हमने एक कार्डबोर्ड को थोड़ा साइड कर दिया, ठीक है, एक कार्डबोर्ड को हमने क्या किया, थोड़ा सा साइड कर दिया, तो अब तीनों एक लाइन में नहीं है, तुम देख सकते हो तीनों एक लाइन में नहीं है, ये ऐसे चला जाएगा, ठीक है। तो ये जो यहां से रे ऑफ लाइट निकलेगा, ठीक है, यहां से जो रे ऑफ लाइट निकलेगा वो हमें नहीं दिखेगा। मतलब कि अगर तीनों एक लाइन में है तो हमें दिख रहा है, और अगर तीनों एक लाइन में नहीं है तो हमें नहीं दिख रहा है। दैट मींस कि light always travels in, conclusion क्या है, light travels in a straight line. तो इससे हमने रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन ऑफ लाइट को तो वेरीफाई कर लिया, जो कि बहुत आसान है। अब हम आगे बढ़ते हैं प्रॉपर्टी नंबर टू की तरफ, जिसको बोलते हैं reflection Of Light. देखो बहुत ही सिंपल है, मैं तुम्हें बहुत अच्छे से बताऊंगा, लेकिन इससे पहले तुम्हें दो शब्द को जानना है। एक होता है ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट मतलब क्या, जैसे मेरा ये चश्मा है, ये चश्मा को हालांकि मैं आंख पे लगा रहा हूं, फिर भी आपको मेरे आंख दिख रहे हैं, राइट, मतलब ये ट्रांसपेरेंट है, आर पार दिखने वाला। एक होता है ओपेक, जिसमें आर पार नहीं दिखता है। तो मैं बार बार एक शब्द का इस्तेमाल करूंगा, ओपेक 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 ओपेक, तो तुम लोग ये मत सोचना कि ओपेक मतलब क्या होता है, तो पहले ही बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं। तो मान लो कि मेरे पास एक mirror है, mirror में क्या होता है, लाइट आर पार नहीं जाता, राइट, और वहां पे मैं लाइट रे गिराता हूं तो लाइट रिफ्लेक्ट हो जाता है। इसी चीज को हम बोलते हैं Reflection Of Light अच्छे से समझाता हूँ। ये जो दुनिया में तुम्हें ये जो खूबसूरती दिखती है, सनसेट, सनराइज, ठीक है, गोवा वाले बीच पे, या फिर जो तुम्हें रेनबोज दिखता है, या फिर जो तुम फ्लावर्स देख पाते हो, अपने मम्मी पापा को देख पाते हो, मुझे देख रहे हो, इस वीडियो को देख पा रहे हो, ये सब कुछ Reflection Of Light के कारण ही हो पा रहा है। ये बात को याद रखना, नेचर के बहुत सारे जो वंडर्स, ऑलमोस्ट सारे ही जो हम देख पाते हैं खुली आंखों के कारण, वो Reflection Of Light के कारण हो पाता है। अब देखो Reflection Of Light को अच्छे से समझते हैं। When light ray strikes the boundary of two media such as air and glass, a part of light turned back into the same medium, this is called as reflection of light. शब्दों में नहीं समझा तो कोई बात नहीं, अभी तुम्हें समझ में आ जाएगा, इसको फिर से रीड कर लेना, ठीक है। ध्यान से सुनो, ये मैं एक ऐसा हमारा ब्लैक बोर्ड नहीं, हमने इस बार ब्लू बोर्ड लिया है आज के इस लेक्चर के लिए। तो ये हमारा ब्लू बोर्ड है और इस ब्लू बोर्ड पे मान लेते हैं कि एक हमारे पास ओपेक सरफेस है, ठीक है, ये हमारे पास एक ओपेक सरफेस है और मैं एक टॉर्च लेता हूँ, मान लो कि टॉर्च लिया मैंने और टॉर्च से लाइट रे जलाता हूँ तो एक लाइट का रे ऐसे गिरता है। अब क्योंकि ये मेरा जो सरफेस है जनाब ये ओपेक है, तो लाइट इससे आर पार जाएगा क्या? हाँ ना, बिल्कुल नहीं जाएगा। अब क्या होगा, इस पॉइंट पे जहां पे ये लाइट गिरा है एग्जैक्टली ये जो लाइट आ रहा है, ये जो आ रहा है, इस लाइट को हम इंसिडेंट रे कहते हैं। क्या कहते हैं सभी लोग याद रखेंगे, जो रे ऑफ लाइट आता है उसको हम इंसिडेंट रे कहते हैं। अच्छा, जहां पे ये गिरता है एग्जैक्टली उस पॉइंट पर हम एक परपेंडिकुलर बनाते हैं। जैसे देखो इस वाले पॉइंट पे, यहाँ पे दिख रहा है तुम्हें, मैंने रेड कलर का पॉइंटर रखा है, इस वाले पॉइंट पे, चलो जूम कर दूं क्या, हाँ देखो इस वाले पॉइंट पे एग्जैक्टली इस वाले पॉइंट पे हमारा एक परपेंडिकुलर हमें बनाना होगा। परपेंडिकुलर मतलब वहां से 90 डिग्री। तो चलो एक परपेंडिकुलर बना दिया। इस वाले परपेंडिकुलर को मेरे प्यारे सुपर लर्नर्स कहा जाता है नॉर्मल। इस वाले परपेंडिकुलर को नॉर्मल कहते हैं, काफी नॉर्मल सा लग रहा है, ठीक है। अब ये वाले परपेंडिकुलर से एग्जैक्टली लाइट ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब क्योंकि ये लाइट का जो रे है, हम लाइट को रिप्रेजेंट करते हैं रे डायग्राम से, और ये जो हम कर रहे हैं रे डायग्राम है, तो ये जो ऐसे रिफ्लेक्ट हुआ इसको हम रिफ्लेक्टेड रे कहते हैं। अभी देखो, हालांकि हमने ये पूरी ईमानदारी से बनाई है, लेकिन ये गलत है, क्योंकि जब हम रे की बात करते हैं ना, तो रे बनाने के टाइम हमें ऐसे एरो दिखाना पड़ता है, ठीक है, ऐसे रे ऐसे होगा, ऐसे हमें दिखाना पड़ेगा, याद रखना, ठीक है। फिर भी चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, तुम समझ जाओगे। तो देखो ये जो पिंक वाला है और ये जो रेड येलो वाला है, ठीक है, ये जो क्या मैं भी कुछ भी करते रहता हूँ। तो देखो ये जो पिंकी है तो एक्चुअली वॉयलेट है ना, कोई लड़की कमेंट करके बताओ ये पिंक है कि वॉयलेट है कि पिंकी वॉयलेट है या फिर क्या है, पता नहीं क्या है ये, ठीक है। बट एनीवेज वे ये जो इंसिडेंट रे है येलो वाला और जो ये पिंकी है, हम इसको पिंकी बुलाएंगे प्यार से, एवरीवन चैट में पिंकी लिखना जरा, ठीक है। तो ये जो येलो वाला है और ये जो पिंकी है, इस पिंकी के बीच में एक एंगल दिख रहा है तुम लोग को, चलो दिखा देते हैं ब्लू कलर से। हाँ, तो ये जो एंगल है इसको एंगल आई कहा जाता है। एंगल आई क्या होता है? एंगल ऑफ इंसिडेंस, आगे बताता हूँ, ठीक है। और यहां पे ना ये जो येलो है और ये जो पिंकी है, रिफ्लेक्टेड वाला रे, की बार रिफ्लेक्टेड वाला रे, उसके बीच में एक एंगल है जिसको मैं रेड से दिखा रहा हूं, उसको एंगल आर कहा जाता है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। ध्यान से देखो, एंगल आई मतलब होता है angle of incidence, angle R मतलब होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन।
इजी पीजी लेमन स्कूजी। अभी आगे बढ़ता है, ठीक है। यहां तक सब समझ में आ गया। तो अब हमें लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ना है, मतलब कि जब रिफ्लेक्शन होता है तो उसके कुछ नियम कानून होते हैं। तो पहला वाला लॉ बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान। The incident ray reflected ray lie on the opposite side of the normal. देखो हमारा पुराना वाला खेल, ये हमारे पास एक सरफेस है, यहाँ से एक रे ऑफ लाइट आया जिसको इंसिडेंट रे बोलते हैं, वहां पे एक नॉर्मल बनेगा बीच में परपेंडिकुलर, ठीक है। उसके बाद जो एक लाइट रे निकलेगा उसको हम लोग रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं। पॉइंट बार नंबर ये याद रखना, एग्जाम में ऐसी गलती हम नहीं करेंगे। एग्जाम में जब हम बनाएंगे तो हम ऐसे बनाएंगे, ऐसे रे हम ऐसे दिखाएंगे, ठीक है, बार बार बता रहा हूं मैं तुम्हें, ठीक है। अच्छा, तो ये जो हमें हुआ है, तो ये जो इंसिडेंट रे है तुम्हारा और जो रिफ्लेक्टेड रे है वो कहाँ है, नॉर्मल के आजू बाजू है, ठीक है। तो बहुत ईजी है। लॉ नंबर टू सुनो, लॉ नंबर टू सुनो। लॉ नंबर टू कहता है कि the angle of incidence is equal to the angle of reflection. इसका अर्थ यह है कि जो रे आया इंसिडेंट, नॉर्मल और यहाँ इसके बीच में जो एक एंगल बना उसको एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं, रिफ्लेक्टेड उसके बीच में जो एंगल बना उसको angle of reflection, reflection, angle of reflection कहते हैं। और I is equal to R, मतलब एंगल I इक्वल होगा एंगल आर के। तो angle of incidence is equal to angle of reflection. और मैं नाच क्यों रहा हूं, ठीक है, angle of incidence is equal to angle of reflection. बहुत आसान है, क्या बोलते हो छोटे, क्या बोल छोटे <laughs> चलो ठीक है, आगे बढ़े, यहां तक क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन है मेरे लिए तुम्हारे पास, मेरे पास तुम्हारे लिए, मेरे लिए तुम्हारे पास, ज्यादा एक्साइटमेंट हो जाता है कभी कभी। चलो ठीक है, तो एक क्वेश्चन है मेरे पास तुम्हारे लिए। क्वेश्चन है light is a form of energy, तुम्हाला काय वाटतं, ट्रू आहे का फॉल्स? चैट मध्ये लिहा, मेरी मराठी ठीक है, तो इसको तुम्हें चैट में लिखना है वन ट्रू या फॉल्स, ऐसे करके आंसर लिख दोगे। एक और क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, चलो, which of the following is correct, I is equal to R, I is equal to I plus R, R is equal to I plus R, या फिर R I is not equal to R. तुम्हें इसका भी जवाब कमेंट महोदय में देना है, कमेंट जिंदाबाद, चैट में आंसर कर देना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। ओ और क्वेश्चन है, light travel in a dash, circular path, straight line, irregular path, none. इसका जब आंसर लिखोगे ना, जो भी तुम लिखोगे ए बी सी डी या फिर straight line, circular path, irregular path, तो ये भी लिखना कि इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, ये हमने पढ़ लिया है। चलिए, तो यहां तक सारी चीजें अगर बहुत आसान लगी है तो बहुत खुशी की बात है, क्योंकि अब हम थोड़ा सा आगे जाने वाले हैं थोड़े से और आसान चीजों को सीखने के लिए, जो है हमारा आईना। तो आईना के नाम से एक शायरी याद आया कि अर्ज किया है कि आईना हमेशा सच दिखा, जैसे मेरे मुंह पे यहाँ पे पिंपल हो गया तो आईना हमेशा सच दिखा देता है। बस इतना ही शायरी था, आगे बढ़ते हैं। तो mirrors, mirrors की बात कर रहे थे हम। तो mirror क्या होता है, आईना क्या होता है, हम सबको पता है। आईना इज अ रिफ्लेक्टिंग सरफेस, मतलब mirror is a reflecting surface, अरसा एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस आहे, ओके। तो mirror एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस है जिससे चीजें रिफ्लेक्ट होकर के दिखती है। mirror के दो प्रकार होते हैं, जिसमें आज के लेक्चर में हमारा पूरा फोकस इन वाले महोदय पे रहेगा, जिनका नाम है plane mirror, जो कि हम रोजमर्रा की जिंदगी में यूज करते हैं, और एक और होता है स्फेरिकल mirror. अब तुम सोचोगे भैया सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है plane mirror और स्फेरिकल mirror के बीच में? तो देखो, जो plane mirror होता है जनाब हमारा, वो बड़ा ही प्लेन होता है। अच्छा नहीं, देखो, object and image are of same size. Plane mirror जब भी हमारे पास होगा तो जिस साइज का हमारा ऑब्जेक्ट होगा उसी साइज का हमारा इमेज मिलेगा। लेकिन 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 जब हमारे पास एक स्फेरिकल mirror होगा तो स्फेरिकल mirror में object and image may or may not be of same size. That means कि कभी कभी होगा भी, कभी कभी नहीं भी होगा, कोई गारंटी नहीं दे सकता मैं तुमको, ठीक है। तो स्फेरिकल mirror और plane mirror में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है? plane mirror में object and image are always of same size and spherical mirror में ऐसा कोई गारंटी नहीं कि object and image are of same size. By the way, एक छोटी सी बात बता देता हूँ, ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को हमारे इस चैनल पे लेक्चर आता है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। वीडियो को लाइक करो और दबा के शेयर करो एक दो हजार लोगों तक, अपने ग्रुप ग्रुप सब में जो है डाल दो और सभी लोगों को बोलो लेक्चर देखने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर है मेरे पास तुम्हारे लिए, which of the following is a types of mirror. कौन सा इनमें से mirror है, प्लेन, स्फेरिकल, क्यूबिकल या ए एंड बी, मतलब प्लेन भी और स्फेरिकल भी। क्वेश्चन नंबर फाइव भी है मेरे पास तुम लोगों के लिए, जिसका तुम कमेंट में जवाब दोगे। In a plane mirror size of object is dash to the size of image. Plane mirror में not equal, equal, half, double. और यहाँ पे ये वाला कॉन्सेप्ट भी समाप्त होता है। अब अगले कॉन्सेप्ट पे जाने वाले हैं जिसका नाम है मेकिंग ऑफ plane mirror, कि अगर मुझे एक प्लेन अरसा बनाना है तो मैं कैसे बना सकता हूं। आज मैं तुम लोगों को सिखाऊंगा ना आईना कैसे बनाते हैं। तो क्या करने का पता है, आप लोगों के पास फोन है, ठीक है, इस फोन को ऐसा खोलने का और इस फोन में ऐसा कैमरा खोलने का और कैमरा खोलने का और खुद को ऐसा देख लेने का कि तुम कैसा दिख रहा है, थोड़ा कैमरा को ऐसा फ्रंट कैमरा घुमा लेने का, और ये बन गया तुम्हारा plane mirror. मैं तो बड़ा खूबसूरत दिख रहा हूँ। बाय the way exam में ये नहीं लिखना है, एग्जाम में लिखने से नंबर कट जाएगा। तो हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं making of a plane mirror. बहुत ही आसान है, ठीक है। ट्रांसपेरेंट शीट, तो एक ट्रांसपेरेंट शीट ले लेंगे हम, कांच का शीट नहीं, शीट <laughs> ठीक है, ट्रांसपेरेंट शीट लिया हमने कांच का, छोटा सा प्यारा सा ट्रांसपेरेंट शीट ले लिया। अब इस ट्रांसपेरेंट शीट को हम क्या करेंगे, देखना स्टेप नंबर टू देखना। It is coated with a thin reflecting layer of aluminium और silver to make opaque surface. इसके ऊपर हम सिल्वर या फिर एल्यूमिनियम का, तो हमारा इच्छा है हम सिल्वर का लेयर डालेंगे, तो डालो सिल्वर का लेयर, डाल दिया हमने सिल्वर का लेयर। अब जब हम इस पे सिल्वर का लेयर डाल देंगे तो अब क्या हो गया, अब ये ट्रांसपेरेंट नहीं रह गया, अब ये क्या बन गया, ओपैक बन गया, जिसके कारण लाइट रे इसमें से पार नहीं हो पाएगा। आगे बढ़ते हैं, स्टेप नंबर थ्री, सिल्वर मेटल क्यों यूज किया? सवाल ये उठता है, कुछ लोग पूछेंगे कि भैया सिल्वर क्यों, क्योंकि silver metal is one of the best reflector of light. Light का सबसे बेस्ट रिफ्लेक्टर कौन है? सिल्वर मेटल है, इसलिए हमने सिल्वर मेटल का लेयर डाल दिया, उसके ऊपर पेंटिंग कर दिया ऐसा सिल्वर का, ठीक है। सिल्वर फॉइल भी लगा सकते हैं, हमारी इच्छा। ओके लेट्स मूव फर्दर, लेकिन हम लगाते नहीं है। <laughs> और आगे बढ़ता है अगले स्टेप पे, to protect the silver coating. अब ये सिल्वर जो कोटिंग हमने लगाया है इसको प्रोटेक्शन भी जरूरी है ना, क्योंकि हम लोग कैसा मस्तीखोर इंसान आईने को ऐसा ले लेके देखते हैं, तो सिल्वर कोटिंग पीछे का निकल गया तो तुम्हारा आईना का हो गया राम नाम सत्य। तो अभी सिल्वर कोटिंग को प्रोटेक्ट करने के लिए उसको हम पेंट करते हैं लीड ऑक्साइड से। किससे पेंट करते हैं? Lead oxide, PbO, lead oxide. ये बात याद रखना, क्वेश्चन पूछूंगा और एग्जाम में पूछा जाएगा। तो लगा दो पेंटिंग, <laughs> लगा दिया हमने पेंटिंग लीड ऑक्साइड का। अब आगे बढ़ते हैं अगले वाले पॉइंट पे। अभी देखो ये जो हमारा एक तरफ हमने देखो ये आईना था ऐसा, ऐसा मस्त दिख रहा है क्या तुम लोग को, मेरे को देखने दो जरा, ऐसा रुक जाओ, मस्त था मैं, मस्त ऐसा थोड़ा ऐसा अच्छा बन जाता। तो ऐसा ही हमारा आईना था, इसको मस्त इधर से हमने ऐसा सिल्वर का कोटिंग लगाया, जिस तरफ हमने सिल्वर का कोटिंग लगाया था उसी तरफ मान लो इधर हमने लगाया सिल्वर का कोटिंग मस्त, और सिल्वर का कोटिंग लगाने के बाद उसी तरफ हमने ऐसा लीड का कोटिंग लगा दिया, उसको ऐसा लाल लाल बना दिया कि अभी वो क्या हो गया, प्रोटेक्शन होएगा। अब अब हम आईने को ऐसा पलटेंगे, तो पलटेंगे तो इधर से सिल्वर वाला साइड दिखेगा ना कांच के, इधर से कांच के साइड से हमें सिल्वर वाला साइड दिखेगा ऐसा। तो हमारे पास क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमारा रेडी है, और इसी रिफ्लेक्टिंग सरफेस को हम क्या बुलाते हैं, plane mirror. आसान था ना बनाना। तो देखो, a plane mirror is represented by straight line having number of short oblique lines on on one side. अभी देखो ये plane mirror है, लेकिन जब हम अब आगे पढ़ने वाले हैं ना तो बार बार इस plane mirror को ले जाके हम इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि अपने आप में ही बहुत बड़ा है। तो हम लोग इसके लिए एक डायग्राम बनाते हैं, plane mirror का हम एक सिंबल दिखाते हैं और वो सिंबल ऐसा होता है। तो हम एक ऐसा छोटा सा लाइन बनाते हैं और उसके पीछे से छोटू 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 लाइन बना देते हैं। ये छोटू छोटू सा जो लाइन है ये नॉन रिफ्लेक्टिंग साइड है, मतलब ओपेक वाला साइड, जैसे अपन ने लीड ऑक्साइड लगाया था। और ये जो सामने से प्लेन दिख रहा है वो हमारा mirror है जिसपे अपन अपने आप को देखेंगे। यहां तक plane mirror के बारे में सब कुछ समझा है तो very good. Question number six, silver metal is one of the best reflectors of light. सही बात है गलत बात है, तुम्हें कमेंट करके बताना है। Question number seven, to protect the silver coating of a plane mirror it is painted by lead peroxide, lead oxide, lead oxy, all of this. तुम्हें इसका आंसर भी कमेंट में बताना है, ठीक है। मैं थक गया, अब आगे बढ़ते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी बात मैं तुम लोगों के साथ शेयर नहीं करूंगा तो कैसे मुझे अच्छा नहीं लगेगा। बच्चों मैं लास्ट छह से सात साल से पढ़ा रहा हूँ और अनअकैडमी पे मैं लास्ट एक साल से पढ़ा रहा हूँ। और अनअकैडमी पे देखो मैंने तीन मिलियन का वॉच मिनट अचीव किया, मतलब कि तीन मिलियन से ज्यादा मिनट बच्चों ने मुझे देखा है अनअकैडमी पे पढ़ाते हुए, ठीक है। और नाइन के फॉलोअर्स है जितने बच्चे मुझसे पढ़ रहे हैं और वन के फीडबैक है बच्चों का। तो आप भी मेरे फ्री क्लास में आ सकते हो जो कि एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। सिंपली आपको एक कोड यूज करना है एस जे सुपर टेन। अगर आप इस कोड का इस्तेमाल करके मेरे क्लास में आते हो तो आपको कुछ भी पैसे नहीं लगेंगे, बिल्कुल free of cost. Link description में, इनवाइट कोड क्या यूज करना है एस जे सुपर टेन। आप भी आइए, अपने फ्रेंड्स को भी बुलाइए। आगे बढ़ते हैं, एक और गुड न्यूज है मेरे पास आप लोगों के लिए कि इमर्ज, अनअकैडमी इमर्ज जो है, past we have new version of KBC. हमारे पास एक नया वर्जन है केबीसी का। ये एक मॉक टेस्ट है जो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो या फिर आप भी जाके दे सकते हो। तो ये सीबीएसई क्लास 10, 12, कॉमर्स और साइंस वालों के लिए है जो सैटरडे टू ट्यूसडे होता है। और आप यहाँ पे इसमें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एनरोल कर सकते हो। कौन बनेगा टॉपर, कौन बनेगा टॉपर टाइप, ठीक है। तो पाँच से साढ़े छह बजे होता है और इसके लिए भी एनरोल करने के लिए आपको जो कोड यूज करना है वो क्या है, एस जे सुपर टेन। और एक और बात बहुत ही आसान है, अगर आप अनअकैडमी इमर्ज दोगे ना तो आपका जो एग्जाम के जो भी टेंशन है वो सारे खत्म हो जाएंगे। Okay, code S J super ten, links are in the description. But एक छोटी सी बात और बता देता हूँ कि हमारा एक बैच शुरू है सीबीएसई क्लास 9 वाले बच्चों के लिए, सीबीएसई क्लास 9 वाले बच्चों के लिए। अब आप में से काफी लोग हैं ना जिनको जेईई नीट करना है तो सीबीएसई भी पढ़ना चाहिए, तो उसमें मैथ्स और साइंस पढ़ाया जा रहा है बाय अंकित सर एंड मैं। तो अंकित सर आपको पढ़ा रहे हैं, बाय द वे मैथ्स पढ़ा रहे हैं ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को, और मैं आपको साइंस पढ़ा रहा हूँ मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे को साढ़े सात से साढ़े आठ बजे। तो अगर आप कभी आने की इच्छा रखते हो तो बिल्कुल आ सकते हो, इस क्लास में भी आप एनरोल कर सकते हो।
अगर आप प्लस लेते हो तो using my code S J super ten, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। Thank you so much. यहां तक अगर समझ में आ गया तो स्पेशल क्लास में आने के लिए जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, कोड है एस जे सुपर टेन, एमर्ज का और मेरे बैच कोर्स का सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Don't forget to use those link, click on those links और एस जे सुपर टेन ये कोड यूज कर लेना। हैप्पी लर्निंग। अब आगे बढ़ते हैं। ये वाला कॉन्सेप्ट भी हमारा खत्म हो चुका है कि plane mirror को कैसे बनाते हैं। अब हम क्या पढ़ेंगे, मैं ये सोच रहा हूं। तो अब हम पढ़ेंगे characteristics of image obtained in a plane mirror. अभी मेरा बात ध्यान से सुनने का, अभी मैं तुम लोगों को कुछ निंजा टेक्निक दिखाता है। लाइट रे, अपने को देखना है कि plane mirror में जो इमेज ऑब्टेन होता है उसकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक होती है। देखो अभी ये मेरे पास जो प्रेजेंटर है ना, इसमें भी एक लाइट है। अभी देखो तुम्हें कैमरा मारेगा मैं, टुचू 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 दिख रहा है। तो ये ये जो लाइट निकला ना, एक पॉइंट से निकला है, ठीक है। ये जो लाइट निकला है इस पॉइंट से निकला है, तो इसको मैं पॉइंट सोर्स बोलेगा। क्या बोलेगा मैं इसको? पॉइंट सोर्स बोलूंगा। लेकिन मेरे को वो ट्यूब लाइट है, देखो मैं चश्मा दिख रहा था, रिंग लाइट दिख रहा होगा तुमको, हाँ रिंग लाइट है, ऊपर ट्यूब लाइट है, सब पीछे एक लाइट है। तो ये सब एक्सटेंडेड सोर्स है, जैसे बहुत सारा लाइट निकलता है एक साथ, तो इसको एक्सटेंडेड सोर्स बोलता है। तो लाइट रे दो जगह से निकल सकता है, एक पॉइंट सोर्स से निकल सकता है, एक्सटेंडेड सोर्स से निकल सकता है। तो अब जब हम कैरेक्टरिस्टिक पढ़ रहे हैं तो दोनों पढ़ना चाहिए, पॉइंट सोर्स वाला भी पढ़ना चाहिए, एक्सटेंडेड सोर्स वाला भी पढ़ना चाहिए। तो चलो ठीक है, पढ़ते हैं पहले पॉइंट सोर्स वाला। पॉइंट सोर्स तो मान लेते हैं कि M1 M2 के बीच में अपन ने एक mirror डाल दिया, ठीक है, यहाँ पे तुम लोग को सब दिख रहा है ना। M1 M2 के बीच में अपन ने एक mirror डाला और इधर एक पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट है थोड़ा सा दूर, उस पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट को अपन O बुलाएंगे प्यार से। अब ये O point of source light से बहुत सारा लाइट का रे निकल रहा होगा, बहुत सारा लाइट का रे निकल रहा होगा, जिसमें से अपन दो रे ऑफ लाइट पे फोकस करते हैं, एक को बोलते हैं R1, एक को बोलते हैं R2। दोनों ही ऐसा इंक्लाइंड गिरा है। कैसा गिरा है? इंक्लाइंड गिरा है हमारे mirror के ऊपर, ठीक है, plane mirror के ऊपर इंक्लाइंड गिरा है पॉइंट सोर्स O से। इस प्रॉपर्टी को समझो, बहुत जरूरी है बालक को, दो चार बार देख लेना इसको, ठीक है। फिर से एक बार बताता हूँ, ध्यान से सुनो। तो हमारे पास M1 और M2 करके एक plane mirror है और उससे थोड़ी सी दूर पॉइंट O पे एक पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट है, जिस पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट से बहुत सारे रे ऑफ लाइट निकल रहा होगा, जिसमें से हम खाली दो लाइट का रे को कंसिडर करते हैं अपने आसानी के लिए। तो हमने जिसको कंसिडर किया वो है एक R1 और एक है R2। दोनों plane mirror पे ऐसा ऑब्लिकली गिर रहा है, मतलब एक एंगल पे गिर रहा है। जिस पॉइंट पे वो गिरेगा as per law of reflection वहां पे एक नॉर्मल बन जाएगा और लाइट रे क्या हो जाएंगे, रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। तो मान लेते हैं S1 और S2 करके लाइट रे रिफ्लेक्ट हो गया। R1 जो आया था वो S1 बन के रिफ्लेक्ट हुआ, R2 जो आया था वो S2 बन के रिफ्लेक्ट हुआ। अब क्योंकि जनाब ये दोनों लाइट रे एक दूसरे से बहुत दूर जा रहे हैं, मैंने बीच में आंख डाल दिया, तो ये दोनों कभी मिलने वाले हैं क्या? नहीं मिलेंगे, क्योंकि एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तो कभी नहीं मिलेंगे। लेकिन मेरे आंख को क्या लगेगा पता है कि ये रेज ऑफ लाइट ऐसे पीछे किसी जगह से आ रहे हैं। मेरे आंख को क्या लगेगा कि ये रे ऑफ लाइट किधर पीछे से ऐसा आ रहा है इस वाले सोर्स से, पॉइंट ओ से, O1 से, ठीक है, O1 से। मतलब कि जब लाइट एक दूसरे से दूर जाते हैं रिफ्लेक्शन के बाद, तो हमारी आंखों को लगता है कि वो लाइटर कहीं पीछे से आ रहा है, अपीयर्स टू बी coming, समझ रहे हो? एक्चुअली यहां से आ रहा है क्या लाइट रे? नहीं, लाइट रे यहां से आ रहा है, लेकिन आईने में देख के मुझे लगेगा कि यहां से आ रहा है। अब एक कमाल की बात सुनना कि ये वाला डिस्टेंस यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है उतना ही अंदर आईने की ये यहां से बनेगा। यस, अब देखो इसको शब्दों में बताता हूं मैं तुम्हें कि इस इमेज को क्या बोला जाता है। देखो, the reflected ray do not actually meet, जो रिफ्लेक्टेड रे है ब्लू वाले, क्या वो एक्चुअली मीट हुए? क्या वो एक्चुअली मीट कर रहे हैं? नहीं मीट कर रहे हैं। Hence such an image is called as virtual image. तो जब भी तुम्हारे रिफ्लेक्टेड रेज मीट नहीं करेंगे, आगे मैं बार बार बताऊंगा जब हम लेक्चर नंबर टू देखेंगे, तो जब भी हमारे रिफ्लेक्टेड रेज मीट नहीं करेंगे तो हम उस रे को क्या बोलेंगे, उस इमेज को क्या बोलेंगे, जो इमेज हमें दिख रहा है वो इमेज को वर्चुअल इमेज। फिर से एक बार, जब भी हमारे रिफ्लेक्टेड रेज मीट नहीं करेंगे तो हमारा जो इमेज रहेगा उसको हम क्या बोलेंगे, वर्चुअल इमेज। अच्छा, कुछ और प्रॉपर्टीज है वो भी सुन लो। O M one is equal to O one M one, मतलब ओ एम वन ये वाला जो डिस्टेंस है वो एग्जैक्टली इक्वल है ओ वन एम वन ये वाले डिस्टेंस से। ये भी एक प्रॉपर्टी है plane mirror की। अगला वाला पॉइंट जो है वो हम अगले प्रॉपर्टीज में पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम एक्सटेंडेड सोर्स लेंगे। तो चलो एक एक्सटेंडेड सोर्स लेते हैं। तो मान लो कि एक आईना है हमारे पास और उस आईने में ऐसे इंसिडेंट रेज आ रहे हैं। अब ये जो भी इंसिडेंट रे है वो परपेंडिकुलर गिर रहा है। ऑफकोर्स एक नॉर्मल बनेगा और वो rays of light laws of reflection के हिसाब से रिफ्लेक्ट हो जाएंगे इन रिफ्लेक्टेड रेज। अब क्योंकि यहाँ पे रे परपेंडिकुलर गिर रहा था तो परपेंडिकुलर ही रिफ्लेक्ट होगा, किसी एंगल पे रिफ्लेक्ट नहीं होगा। याद रखो यहाँ पे बहुत दूर से बहुत सारा लाइट आ रहा था, देखा तुमने, बहुत सारा लाइट आ रहा था, ऐसा दूर ऐसा लंबा लाइट आ रहा था एक्सटेंडेड सोर्स से। तो लाइट अगर परपेंडिकुलर गिरेगा तो परपेंडिकुलर ही रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ये भी एक प्रॉपर्टी है। चलो इसको देखते कैसे लिखेंगे हम। Light rays falling perpendicular on the mirror, अगर एक लाइट रे परपेंडिकुलर गिर रहा है mirror पे, are reflected in the perpendicular direction, तो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ही रिफ्लेक्ट हो जाता है, ये भी एक प्रॉपर्टी है। चलो एक और प्रॉपर्टी देखते हैं एक्सटेंडेड सोर्स का। तो मान लेते हैं कि एक पेंसिल है, ये काफी बड़ा सोर्स है, राइट, पी क्यू, और ये एक आईना एम वन एम टू के सामने रखा हुआ है। तो अब क्या होगा देखो, source P Q is kept in front of the mirror M one M two, M one M two mirror के सामने सोर्स पी क्यू रखा हुआ है जो कि एक एक्सटेंडेड सोर्स है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, ये बनाएगा पी डैश सबसे ऊपर वाला पार्ट और सबसे नीचे वाला पार्ट क्यू डैश, ऐसा एक इमेज बन जाएगा पहले आईने में। और बाकी क्या होगा, image of P and Q are formed at P dash and Q dash respectively, और बाकी जो बीच का मटेरियल है उसका भी इमेज ऐसे बीच में बन जाएगा। मतलब कि सेम टू सेम हो रहा है, अगर पॉइंट सोर्स रहेगा तो पॉइंट सोर्स बनेगा और अगर बड़ा सोर्स है तो plane mirror में बड़ा सा सोर्स बनेगा। मतलब आईने के सामने जो रख दो उसका इमेज बन जाता है, सिंपल सी बात, ठीक है। दुनियादारी समझ में नहीं आई तो बस इतना याद रखना, आईने के सामने जो रख दो उसका इमेज बन जाता है, ठीक है। तो हमने क्या क्या प्रॉपर्टीज देखे, तीन प्रॉपर्टीज अब तक हमने देखा। सबसे पहला, अगर रेज एक्चुअली मीट नहीं कर रहे तो वर्चुअल इमेज। दूसरा प्रॉपर्टी जो हमने देखा तो वो क्या था कि अगर रेज परपेंडिकुलर आएगा तो परपेंडिकुलर ही रिफ्लेक्ट हो जाएगा। और तीसरा हमने क्या देखा कि जो भी आईने के सामने रख दो उसका इमेज एज इट इज बन जाता है। अब लास्ट वाली एक प्रॉपर्टी हम देख लेते हैं, ठीक है। अच्छा एक और, एक और दो और प्रॉपर्टीज है। सेकंड लास्ट वाली property, the image formed by a plane mirror is of same size as the object. तो जो plane mirror के सामने जो इमेज फॉर्म होगा, जैसे पेंसिल का इमेज बना है, तो वो सेम टू सेम साइज का होगा।
समझ रहे हो, जैसा है वैसा ही बनेगा, छोटा बड़ा नहीं बनता है, ठीक है। अब तुम दूर ले जाके देख रहे हो, पास लेके जाके देख रहे हो तो वो अलग बात है, लेकिन उसका साइज एक्चुअली में सेम साइज का ही बनता है। तो ये भी एक प्रॉपर्टी है। अगला वाला जो लास्ट वाला प्रॉपर्टीज है वो है कि अगर आप plane mirror के सामने अपना लेफ्ट हैंड उठाते हो, ये मेरा लेफ्ट हैंड उठाया मैंने, ठीक है, तो आपको लगता है कि आईने में सामने वाले ने राइट हैंड उठाया है। जब आप आईने में अपना राइट हैंड उठाते हो, ये मेरा राइट हैंड है, ठीक है, तो आपको लगता है कि आईने में लेफ्ट हैंड उठाया गया है, तो आपको उल्टा लगता है। क्या लगता है आपको? This means that when right and left sides are interchange in the image formed in a plane mirror. इसका मतलब यह है कि राइट का लेफ्ट हो जाता है और लेफ्ट का राइट हो जाता है। किसके अंदर? एक plane mirror के अंदर। इस प्रॉपर्टी को बोला जाता है लैटरल इन्वर्जन। इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं हम? लैटरल इन्वर्जन। तो एक plane mirror के अंदर जो इमेज फॉर्म होता है वो लैटरली इन्वर्टेड इमेज फॉर्म होता है। You got it people? Such an image is called said to be laterally inverted. अब एक और छोटी सी बात बताता हूँ, एम्बुलेंस तुमने देखा होगा, एम्बुलेंस पे ऐसा एम्बुलेंस उल्टा लिखा होता है। इसके पीछे का कारण क्या है कि जब एम्बुलेंस कहीं से आ रहा होगा, ठीक है, तो आईने, जब सामने दूसरा जो गाड़ी होगा वो अपने आईने में देखेगा ना, पीछे पीछे ऐसे आईने में देखेगा तो उसको सीधा दिखाई देगा। मतलब मान लो कि ये कोई गाड़ी वाला है जो आईने में देख रहा है तो उसको एम्बुलेंस ऐसा सीधा पढ़ने को आएगा। आईने में लेटरली इन्वर्टेड इमेज फॉर्म होता है। तो अगर ऐसा सीधा लिखा रहता तो आगे जो गाड़ी, पीछे जो, आगे जो गाड़ी वाला है उसको कैसा उल्टा दिखाई देता है। इसीलिए एम्बुलेंस में क्या होता है, उल्टा ही लिखा रहता है कि जो आगे वो जो गाड़ी वाला है उसको सीधा दिखाई दे। सिंपल सी बात है। चलो यहां तक सब कुछ समझ आ गया। तो question number eight, the right and left side are dash in the image formed in a plane mirror, remain same, interchange हो जाता है, मिक्स हो जाता है, नन ऑफ दिस। आपको कमेंट करके इसका भी जवाब देना है। यहां तक सारा माल मटेरियल बात खत्म हो गया है। अब एक आखिरी टॉपिक है और इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स है। तो ये जो टॉपिक है इसका नाम है images formed in a pair of mirrors. तो अगर हम दो mirror को एक साथ रखेंगे, plane mirror को, तो कैसे इमेज फॉर्म होगा? तो ध्यान से सुनना। मान लेते हैं when an object is kept in between two inclined plane mirrors, we get many images of that object. मतलब दो plane mirror को अगर हम अलग-अलग एंगल पे रखते हैं, इंक्लाइंड रखते हैं, मतलब ऐसे या फिर ऐसे या फिर ऐसे, तो हम अगर एक पर्टिकुलर एंगल पे रखते हैं तो हमें बहुत सारा इमेज मिलता है। कितना? बहुत सारा इमेज मिलता है। We get many images. अब बट वो बहुत सारा मतलब कितना, ये अपने को जानना है। तो क्या इसका कोई फॉर्मूला है? इसका कोई फॉर्मूला है। तो देखो यहाँ पे, this is because light rays after reflection from one mirror fall on other mirror. इसके पीछे का कारण क्या है कि हमें बहुत सारा इमेज मिलता है कि लाइट रे जब एक आईने से रिफ्लेक्ट होकर गिरता है तो दूसरे आईने पे गिरता है, दूसरे से रिफ्लेक्ट होकर तीसरे पे गिरता है, और इसलिए मल्टीपल रिफ्लेक्शन होता है। सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। तुम कभी सलून में गए हो, सलून में जब तुम जाकर के देखते हो या फिर सर्कस में, तो तुम्हें एक ही चीज बार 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 दिखाई देता है। जैसे देखो यहाँ पे एक आईना है और इसके पीछे एक आईना है, तो ये आदमी बार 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 दिख रहा है, मल्टीपल रिफ्लेक्शन। अब अगला सुनो, this continues till no more reflection और एनी mirror can occur. ये कब तक होते रहता है रिफ्लेक्शन? जब तक सारा रिफ्लेक्शन खत्म ना हो जाए, एक भी रिफ्लेक्शन ना बचा हो। अब एक और बात, the number of images form depends on the angle between the two mirror. अब मान लो कि ये वाला एक आईना है और ये वाला एक आईना है, तो ये दोनों आईने के बीच में क्या एंगल है, ठीक है, ये दोनों आईने के बीच में क्या एंगल है, ऐसे कितने एंगल पे दोनों आईने एक दूसरे के सामने रखे हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है कितना इमेज फॉर्म होगा। और उसका एक फॉर्मूला है, if two mirrors make an angle A, मान लेते हैं कि दो mirror है, ये एक mirror है और ये एक mirror है, और दोनों एक एंगल बना रहे हैं, यहाँ पे जो एक एंगल बन रहा है ऐसे, ठीक है, एंगल ए बना रहे हैं between them with each other, the object placed in between them, uh, between the two mirrors, the number of images formed is given by n. N मतलब number of images 360 degree divide by a मतलब एंगल दो mirror के बीच में कितना एंगल है, माइनस वन। मतलब क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि दो mirror अगर एक दूसरे के सामने रखा होगा तो उन दो मिरर्स के बीच में कितने इमेज बनेंगे ये टोटली डिपेंड करता है उन दोनों के बीच का एंगल। ऑब्जेक्ट वो दो mirror के बीच में, जिस दो mirror के बीच में रखा है उन दोनों mirror के बीच में कितना एंगल बन रहा है, और उसका फॉर्मूला क्या है, एन मतलब नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट, कितना नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट बनेगा 360 degree upon A minus one. अभी देखो करते हैं हम लोग, ठीक है। तो एक एग्जांपल ले लेते हैं। Example, if the angle between the mirror is 90 degree, मान लेते हैं कि दो एंगल है, देखो दो mirror रखा है और इनके बीच का एंगल 90 डिग्री है, तुम यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे जो एंगल है वो 90 डिग्री है इस तरीके से, राइट, दोनों mirror के बीच में। तो अब क्या होगा, देखो फॉर्मूला लगा दो, n is equal to 360 degree upon A minus one, n as it is 360, a के जगह पे क्या डालेंगे, 90 डिग्री डाल देंगे, माइनस वन, तो क्या हो जाएगा n is equal to 4 minus one. इसको देखो ना, जीरो जीरो कट हो जाएगा तुम्हारा, सिंपल सा कैलकुलेशन है। देखो ये कटते ही जीरो जीरो कट, नाइन वन जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे माइनस वन, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका थ्री आ जाएगा आंसर। बहुत आसान, बहुत आसान, बहुत आसान, ठीक है, बहुत आसान है, ठीक है। तो नम, कितने इमेजेस मिलेंगे, एक दो तीन इमेजेस मिल रहा है, देखिए तीन इमेजेस हमें मिल रहा है। ओके, गॉट इट। चलिए अब कुछ क्वेश्चन है, question number nine, if number of images is तीन, अगर आपको तीन इमेजेस मिल रहा है तो angle between the two mirror is, दो mirror के बीच में कितना एंगल होगा, इसी फॉर्मूला में डाल के कैलकुलेट कर दो। यहाँ पे आपको क्या डालना है, यहाँ पे आपको डालना है इसमें तीन डाल देना है, ये जो आएगा कैलकुलेट कर लेना फिर। चलो कोई बात नहीं, ऐसे और सम हम करने वाले हैं, ऐसे बहुत सारे सम सम अभी करने वाले हैं। तो टाइप ए करने वाले हैं हम न्यूमेरिकल्स, बट उससे पहले एक छोटी सी बात मुझे देख लेने दो, मुझे थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। कहाँ गया तू, कहाँ गया तू, ओके हाँ चलो सही जा रहा है, ठीक है, हम सही जा रहे हैं। तो देखो हम लोग अभी टाइप ए न्यूमेरिकल्स करने वाले हैं जिसका फॉर्मूला है n is equal to 360 degree upon A minus one. हर चीज अपने को पता है, n number of images है और a क्या है, angle between the mirrors. Students ये न्यूमेरिकल्स हम करेंगे, बट उससे पहले एक छोटी सी बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। मैंने सारा चैप्टर्स पढ़ाया, लेकिन काफी सारे बच्चे ऐसे थे जिनको पर्सनल अटेंशन चाहिए होता है। अगर आप वो हो जो मुझसे बात करके पर्सनली अपने डाउट क्लियर करना चाहता है, या related to exam strategy, tenth के लिए कैसे प्लान करें, या फिर किसी भी चीज़ से रिलेटेड अगर मुझसे कोई भी हेल्प चाहते हो तो आप मेरा टेलीग्राम का मेंबरशिप ले सकते हो, जिसके लिए आपको मैं आपको दूंगा, उसके बदले जब आप टेलीग्राम मेंबरशिप ज्वाइन करोगे तो आपको पर्सनल मेंटोरशिप मिलेगा, ठीक है, आपको एक पर्सनल मेंटोरशिप मिलेगा। दैट मीन्स कि आप डेडिकेटली मुझसे बात करोगे, आपको मेरे, आपके पास मेरा नंबर होगा, एज सुन एज आप ज्वाइन करोगे 24 आवर्स के अंदर आपको मेरा नंबर मिल जाएगा। और उसके बाद आप मुझे कभी भी कॉल करके किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट पूछ सकते हो, कोई भी बात कर सकते हो, कोई भी परेशानी हो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। साथ ही साथ अगर रिक्वायर्ड होगा तो आपके लिए हम डेडिकेटेड पर्सनल स्टडी प्लान बनाएंगे। आपको यूट्यूब पे वीडियोस नहीं देखना पड़ेगा कि स्टडी प्लान ऐसे बनाए ऐसे बनाए। हम बात करेंगे, आप एक स्टडी प्लान बनाओगे और हम उसको और ज़्यादा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। आपको वन टू वन डिस्कशन भी किया जाएगा आपके सारे प्रॉब्लम्स पे। तो हम कभी भी गूगल मीट, जूम कॉल या फिर ऑडियो कॉल पे कॉल करके बात करके जिससे भी आप कंफर्टेबल हो, हम आपके जो भी प्रॉब्लम्स होंगे उस पर डिस्कशन कर सकते हैं। जैसे कुछ बच्चे होते हैं मोबाइल से बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड होते हैं, रील्स में बहुत ज़्यादा बिजी है, या फिर किसी भी चीज़ से जिससे भी आप डिस्ट्रैक्टेड हो, उसको हम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। साथ ही साथ देखो, मेरा ऐसा मानना है कि बच्चे टेंथ के बाद सोचना शुरू करते हैं, अब मैं क्या करूँ, अब मैं क्या करूँ, बहुत लेट हो जाता है तब तक। तो अभी से अगर हम डिसाइड करें ना कि हमारे क्या स्ट्रेंथ है, हमारे क्या वीकनेस है, तो करियर गाइडेंस आपको मिलेगा अगर आप इस मेंबरशिप को ज्वाइन करते हो तो। और साथ ही साथ आपको इंप्रूवमेंट रिपोर्ट दिया जाएगा जब भी आप मांगोगे कि यार आपने जब से ज्वाइन किया तब से आपने कितना इंप्रूव किया। तो मेरे पास कुछ सिस्टम है जिसमें आप कुछ एंट्रीज करते हो डेली बेसिस पे और मुझे पता चलता है कि आपका दिन कैसा जा रहा है और आप कितना इंप्रूव कर रहे हो, तो ये भी चीज़ मिलेगा। देखो, इस चीज़ का जो एक्चुअल प्राइस है वो one ninety nine rupees per month है बच्चों, ठीक है। लेकिन मैंने सोचा कि मेरे कुछ सुपर लर्नर जो मेरे वीडियो से सीखते हैं उनके लिए, वो जीते अपने लाइफ में, वो जीत जाए, इसके लिए उनके लिए कुछ डिस्काउंट रखूं। And for that purpose discount code है एक winner, link is in the description. तो एक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाकर के जब आप पे करोगे, टेलीग्राम मेंबरशिप लिखा रहेगा, क्लिक करोगे तो आपको बोलेगा वन नाइनटी नाइन रुपीज़ पे करने के लिए अपना नंबर, नाम, जो भी डिटेल्स मांगेगा डाल देना। और उसके बाद आपको बोलेगा आपको पे करने के लिए वहाँ पे एक डिस्काउंट कोड का ऑप्शन रहेगा, तो उस डिस्काउंट कोड की जगह पे W I double N E R winner लिख देना। जैसे ही आप विनर लिख करके पे करोगे वो सीधे नाइनटी नाइन रुपीज़ हो जाएगा वन नाइनटी नाइन रुपीज़ से, तो आपको वन हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट मिल जाएगा। ये खाली उन बच्चों के लिए है जो मेरे वीडियोस को देखते हैं और मुझसे सीखते हैं, और, और ये लिमिटेड टाइम ऑफर है, प्लीज़ इसका फायदा उठा लेना, क्योंकि मैं खाली लिमिटेड स्टूडेंट्स को लेने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को नहीं लेने वाला हूँ। बहुत सारे आप ही के जैसे आपके दोस्त ऑलरेडी इसका फायदा उठा रहे हैं, तो ज्वाइन फटाफट, आपको बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा उसमें, इट्स अ प्रॉमिस। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब न्यूमेरिकल्स करते हैं, ठीक है। Links are in the description बच्चों, याद रखना, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर वन क्या है कि a bird is sitting in front of two plane mirror. तो मान लो दो plane mirror है और उसके बाजू में, उसके बीच में एक बर्ड बैठी है उसके सामने, ठीक है। Inclined at an angle of 60 degree, और वो जो plane mirror है वो 60 डिग्री के एंगल पे है to each other. How many images does the bird see in the mirror? कितना इमेज दिखेगा बर्ड को mirror के अंदर? 60 डिग्री पे एंगल है, बर्ड बैठी है, कितना इमेज मिलेगा बताना है। गिवन क्या लिखा है, angle between the mirror is 60 degree. To find the number of images formed, n ढूंढना अपने को, फॉर्मूला अपने को पता है, n is equal to 360 degree minus one upon a. चलो सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं। फॉर्मूला डाल दिया, अब इसमें वैल्यूज डाल दिया, ए के जगह पे 60 डिग्री डाल दिया, तो देखो क्या होगा मालूम है, पहले तो देखो कैसे होगा ये, ये जीरो जीरो कट हो जाएगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स और सिक्स माइनस वन क्या हो जाएगा बताओ मुझे, क्योंकि ये माइनस वन यहाँ से यहाँ आया तो सिक्स माइनस वन क्या हो जाएगा फाइव। तो बर्ड को कितने इमेजेस दिखेंगे, पांच इमेजेस दिखेंगे। बर्ड को कितने इमेजेस दिखेंगे बच्चों, बर्ड को पांच इमेजेस दिखने वाले हैं। चलो अगला वाला देखते हैं, example number two. A coin is kept in front of two plane mirror inclined to each other. दो mirror जो अपने आप में इंक्लाइंड है, मतलब किसी एंगल पे, उनके बीच में कॉइन को रखा गया है। If three images are obtained, अगर तीन इमेजेस दिख रहा है, शायद वो एमसीक्यू वाला क्वेश्चन जैसा है, ठीक है। If three images are obtained of the coin are seen, then what is the angle between the mirrors. ऐसे हमने सॉल्व किया था, इसका आंसर 90 डिग्री आना चाहिए। देखो नंबर ऑफ इमेजेस तीन है, एंगल हमें ढूंढना है, उल्टा है, नंबर दिया है, एंगल ढूंढना है, फॉर्मूला यही रहेगा, n is equal to 360 degree minus one upon A. Solution की तरफ चलते हैं, फॉर्मूला लिख दिया, n के जगह पे हमने क्या लिख दिया, थ्री लिख दिया, क्योंकि तीन इमेजेस है। अब ये a उधर जाएगा, ठीक है, और थ्री इधर आएगा, या फिर आप क्या कर सकते हो, ये जो माइनस वन है उसको उधर भेज दो, ठीक है। तो माइनस वन को जैसे आप उधर भेजोगे तो प्लस वन हो जाएगा, तो थ्री प्लस वन हो जाएगा फोर, और ये थ्री सिक्सटी अपॉन ए है, तो ये क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा और थ्री सिक्सटी अपॉन ए। अब ए को उधर लोगे आप और फोर को नीचे लोगे, राइट, तो three sixty divide by four, simple calculation सही है। उसके बाद क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा 90। देखा मैंने कहा था ना आंसर 90 डिग्री आएगा। तो इज इट क्लियर, ये भी सिंपल था। अब अगले सम की तरफ चलते हैं, इस पे ब्रैकेट बनाते हैं, अगले सम की तरफ चलते हैं। Example number three, a boy sitting in front of two plane mirror. एक बॉय है जो दो plane mirror के सामने बैठा है, inclined at an angle of 120 degree, दोनों एक दूसरे से 120 डिग्री का एंगल बना रहा है each other. How many images does the boy see in the mirror, boy को कितना इमेजेस दिखेगा। सेम गिवन है हमारे पास एंगल 120 डिग्री और हमें नंबर ऑफ इमेजेस ढूंढना है, फॉर्मूला यही वाला यूज करना है, n is equal to 360 degree upon A minus one. Solution n, यहाँ पे ए की जगह पे हमने डाल दिया 120 डिग्री, जीरो जीरो कट, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो थ्री आ जाएगा यहाँ पे, और ये माइनस वन, तो n is equal to two आ जाएगा। ब्रैकेट बना दो, खत्म। तो दो इमेजेस दिखेगा। आसान है, बहुत आसान है। तो यहां तक अगर तुम्हें सब कुछ समझ में आ गया होगा तो मैंने तुम्हें सारी चीजें बता दी हैं related to plane mirror, related नहीं, रिलेटेड टू plane mirror. और आई रियली होप कि आप ये पूरा पढ़ोगे। एंड ये टेलीग्राम मेंबरशिप जिसमें आपको personal mentorship, dedicated study plan, one to one discussion on your problems, career guidance, improvement report और सब कुछ मिल रहा है, उसको ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और कोड यूज करना है विनर। मैं टारगेट करता हूँ कि आज दस बच्चे आएंगे इस कोड का इस्तेमाल करके इस वीडियो को देखने के बाद। क्या आप उनमें से एक हो? मेरा सवाल ये है। मैं आपके लिए पूरी तरीके से रेडी हूँ, आपको जितना मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ उससे ज्यादा देने के लिए। नाउ इट्स योर टर्न बच्चा पार्टी। सो हैप्पी लर्निंग। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपके लिए बहुत कुछ करने वाला हूँ। ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे तीन दिन इस चैनल पर वीडियोस आएंगे, मतलब आएंगे, और सारा चैप्टर इसी तरीके से कवर होगा। इस चैनल को शेयर करो अपने फ्रेंड के साथ कि और लोग भी पढ़ सके। एंड हाँ देखो, बाकी का माल मटेरियल रेडी करके रखा है, अभी आएगा वो थर्सडे को। So happy learning, do subscribe to the channel and हाँ मेंटरशिप ज्वाइन कर लेना। Happy learning.